हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ सभी स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे अपने अपने घरों में सेफ होंगे तो सबसे पहले आप सभी लोगों को वज सावीत्रीवरत की हार्दिक शुपकामन है आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि घर पर कैसे गंटे बारिस हुई और साथ में जो कोवीट का समय चला है वो तो आप सभी जानते हैं तो इसलिए मैंने घर पर ही पूजा की बहुत सी जो महिलाएं वो घर पर ही पूजा कर रही है वट सावीत्रीवरत की तो देखते हैं क्या-क्या इसमें चीजे जरूरत पढ़ने वाली आज की वीजियो में आपको देखने को मिलेगा कि मैंने वट सावीत्रीवरत की पूजा कैसे की तो सबसे पहले हमने आप एक लोटा लिया है जो पूजा वाला तामे का लोटा उस पे जल लिया है और अगर बत्ती लिये धूप बत्ती है तो वो ले सकते हैं और यह ऐपन हो नहीं को बताऊंगी तो यहां हमें 12 चने एक लेने है एक लेने दो जगा रेने है तो 12 चने हम क्या करेंगे जब रांड यानि की फेरे लगाएंगे तब के लिए 11 चने हमें निगलने होंगे तो यह 12 चने हो गए और 1,2,3,4,5,6,7,8,9,9,9 और 10,11 और यह 12 यह 12 चने है फ यारा चने रखे हैं वो निगलने के लिए फ्रेंक्स थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन का वर्क चला है तो प्लीज आवाज आ रही है तो उसको थोड़ा सा इग्नूर कीजिएगा और यह है बर्गत गौर्माता को चड़ाने के लिए और यह है एंटी गोईटी बोलते हैं हमारे य चिस और यह है गौर्माता गाय के गोवर की बनती है और यह फूल है और साथ में यह बर्गत जो हमारे होते हैं पूजा के लिए बारा बर्गत गौर्माता को चड़ाए जाते हैं और बारा हमारे होते हैं ऐसे ही बारा जोड़ी पूडियां जो जिनको कुचया बोलते हैं वो गौर माता को चड़ जाएंगी और ये बारा जोड़ी जो पूरिया होती है कुचया जिनको बोलते हैं वो हमारी रहेंगे और दो खरबूजे हमने या पे लिए हैं एक खरबूजा गौर माता के लिए होता है और एक जो है अपने लिए अपना खरबूजा होता है और फ्र ये जब हम लोग धागा लेते हैं अगर उस धागे में एक साथ तीन लेयर हैं तो चार राउंड लगाएंगे माला बनाते समय अगर उस एक धागे में चार लेयर हैं तो फिर हम तीन राउंड लगाएंगे यानि कि बारा धागे माले में होने चाहिए और इतना सामान हमें ले परवाली उसको हमने इसमें रख दिया है और अब हम फूल से जो है जल छिड़केंगे गौर्माता के उपर और साथ में जो बरगत का पेड़ है इसके उपर और फूल चड़ाएंगे सबसे पहले और उसके बाद फिर हम सिंदूर चड़ाएंगे सिंदूर लगाएंगे फ्रे बूजा है तो पहले मैंने सोचा ऐसे गमले पे चड़ा दूँगी लेकिन नहीं बन रहा था तो मैंने एक न्यूस पेपर रखा बगल में और उस पे हमने गौर्माता को रखा और फिर जो गौर्माता का सामाने वो पहले मैं चड़ाओंगी सभी बारा जोड़ी जो कुचय है यानि कि पूड़ी चोटी चोटी वो चड़ाई 12 बरगद और खर बूजा यह गौर्माता को अर्पित कर दिया हमने यह देखिया इस तरीके से फ्रेंट्स ऐसा पहली बार हुआ है कि मैं घर पर पूजा कर रहे हूँ वैसे तो मैं मंदिर में ही जहां पेड़ है वही जाती हूँ और यह अपनी पूड़ियां होती है वो मैं चड़ा रहे हूँ और यह बरगद है जो खुद को खाने होंगे भी बाद में पूजा के बा अपना होता है वो ले आते हैं और अब आईपन को हम दोनों हथेलियों में लगा के और फिर ऐसे पेड़ में लगाएंगे खरबूजे में इस तरीके से ऐसे हम इनको भी चड़ा देंगे आईपन जो होता है और उसके बाद फिर हम थोड़ा सा हाथ को ऐसे साफ कर ले रहे हैं और फिर हम अगर बत्ती जलाएंगे धूबत्ती जो भी आप जलाना चाहें जला सकते हैं तो फ्रेंक्स बहुत अच्छा रहता है कहते हैं यह जो ब्रत है यह सोभा गिवत्ती महिलाएं रहती है इससे हमारा जो शुहाग होता है अखंड होता है और हमारे पत्ती को लंबी उम्र मिलती है तो इस तरीके से हम अगरवत्ती भी यहीं पर लगादेंगे अगरवध्ति लगाते समय में ध्यान रखना है कि कहीं भी बर्गत का पेड जो है पत्ते वगारा जले नहीं इस हिसाब से लगाना है और हमने सभी चीज़े अरपित कर दी हैं और फिर अब हम क्या करेंगे यह देखिए इस तरीके से जो धागा है इसको हम ऐसे जो है इसके फेरे लगाएंगे तो ग्यारा बारा चने अब हम ले लेंगे यह देखिए यह टोटल बारा चने हैं और ये देखिए ये तो इन चनों को हम अलग-अलग कर लेंगे 11 चने हमें बाद में निगलने हैं और 12 चने जो है वो हम पूजा के लिए लेंगे तो चलिए 12 चने ले लिए हैं हमने और अब हम खड़े हो करके इसके फेरे लगाएंगे तो हमें 12 फेरे लगाना है जहां से हम फेरा शुरू करेंगे वहीं पर जब एक फेरा हो जाएगा तब हम एक चना डालेंगे तो पहले हमें गांठ नहीं लगाना है ध्यान रखना है धागा तूटने ना पाए उस समय तो देखिए हमने ऐसे धागे को फसा के शुरूत कर दिये तो देखिए एक फेरा हो गया ऐसे एक फेरा लगा चना डाल दिया फिर दूसरा फेरा ये देखिए और इसी तरीके से हम पूरे बारह फेरे लेंगे और हर एक फेरा को पूरा करते हुए एक चना हम जो है बर्गत के पास में पेड़ के पास में डाल देंगे तो इस तरीके से आप देखिए हम पूरे 12 फेरे यहां पे ले रहे हैं तो फ्रेंट्स आपका तरीका कैसा है पूजा करने का मुझे कमेंच करके जरूर बताईएगा और यह देखिए तो फ्रेंट्स ऐसे फेरे लेते हैं आप किया बताईएगा जब पूजा आप लोग करते हैं तो आप लोग फेरे ऐसे लेते हैं कि नहीं इस तरीके से तो फ्रेंट्स आज पहली बार हमने घर पर ही पूजा की है तो हमने सोचा की ये अपना experience आप लोगों के साथ share किया जाए जिससे जो भी मैलाएं घर में पूजा करना चाहती उनको थोड़ी सी help हो सके और अगर वीडियो में कोई कमी रह गे पूजा में तो माफ कीजेगा और जब भी कोई भी पूजा जब समाप्त करते हैं तो एक बर भगवान से हाथ जोड़के ऐसा जरूर कहते हैं कि भगवान जी अगर पूजा करने में कोई भूल चुक हो गई हो तो इसको माफ कीजेगा आप क्या करेंगे जितना धागा बचा हुआ है उसको हम ऐसे पेड़ में कहीं पे फिक्स कर देंगे लेकिन यहां पे कहीं फिक्स करने की जगा नहीं है तो हम वहीं पर रख दे रहें धागे को और जो हमने अगर बत्ती लगाई थी धागा उसमें से थोड़ा फसा हुआ है तो अभी हम इसको हटा देंगे क्योंकि धागा बिल्कुल भी जलना और टूड़ना नहीं चाहिए और अब हम क्या करेंगे यह जो माला है इसको बदलेंगे तो बारा बार इसको हमें बदलना होता है तो आप देखिए माला कैसे बदलते हैं तो यह दे माला जो अपने गले में पहन लेंगे तो फ्रेंक्स जैसे कभी दो लोग पूजा करते हैं तो आपस में माला बदल सकते हैं लेकिन अगर किसी के साथ में कोई नहीं पूजा करने वाला तो वो गौर माता से माला बदल सकता है यह देखिए माला मैंने पहन लिया है मुझे ब नुकिली जैसी होती है, इसको हम चोटा कर लेंगे चील करके और चने हम छोटे-छोटे लिया है और अब मैं जो अपना सामानें वो अलग रख ले रही हुं इसको हम प्रशाद की तोर पे खाएंगे सबसे पहले में यह खाना है जाने खाने के बाद मैं सबसे पहले हम बर गत खाएंगे और पानी पी लेएंगे मुझ उठा करेंगे और फिर बाद में हाद दूल करके फ्रेंक्स हमें सुहाग लेना है तो फ्रेंक्स इस बार मैंने मौसम की वज़े से और कोविट की वज़े से घर में पूजा की आप देख सकते हैं लगा तार दो धाई घंटे बारिश वही थी तो फिर मैंने घर पर ही पूजा कर ली पूजा करने के बाद आखिर में हमें शुहाग लेना शुहाग कैसे लिया जाता है आप सुन लीजे मैं आपको बता रहे हूँ सबसे पहले जो सिंदूर दानी होती उसमें से हम तीन बार गौर माता को चड़ाएंगे फिर गौर माता से सिंदूर लेकर के अपनी मांग में लगा देंगे फिर बाद में जो सिंदूर उनका लिया है हमने तो फिर हम सिंदूर दानी से फिर गौर माता को लगा देंगे यानि कि हमने जो उनका सिंदूर लगाया था वो वापस हो गया हमारा सिंदूर अमर है और इस तरीके से पूजा हमने की थी तो फ्रेंट्स आपको ये पूजा की विदी हमारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर वीडियो जरा भी अच्छा लगाओ तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक कीजेगा कमेंट में आप जैमातादी भी लिख सकते हैं और हमारे चैनल को पहली बार अगर आप देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लिजेगा आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद आपका स्वाग अमर रहे स्वस्त रहे सभी लोग थैंक यू थैंक पर बहुचिंग